पंजाब सरकार की ओर से पिछले लंबे समय से चल रहे हैं आंगन वाडी सेंट्रों को बंद करने और वह बच्चों को स्कूल में भेजने के फर्मान को लेकर आंगन वाडी संघर्ष पर उतर गया हैं वहीं आज जिलम मोगा की हजारों अंगन वाडी वरकरों ने पहले रोश मार्च निकाला और उसके बाद डिप्टिक कमिशनर के दफ्तर के बाहर धरना दिया और उसके बाद अपनी मांगों को सरकार तक पहुँचने के लिए हजारों वरकरों ने मोगा के MLA डॉक्टर हर्जोत कमल के दफ्तर का घिराव किया उसके दफ्तर के अंदर धरना दिया और सरकार का पुतला जलाया और मांग की कि अगर सरकार ने उनकी मांग नहीं पूरी की तो वो अपना संगर्श और तेजी से करेंगे इस मौके पर उन्होंने कहा कि वो पिछले 42 सालों से छोटे छोटे बच्चों को संभाल रही है और अब सरकार ने उन 3 से 6 साल के बच्चों को स्कूलों में भेजना शुरू कर दिया है सरकार ने इस ऐलान को 14 नॉवंबर को करना था लेकिन अब रातो रात ही इसको लागू कर दिया गया है इसके बाद हम 28 अक्तूबर को मलेर कोटला में रजिया सुल्ताना की कोठी का घिराव करें अप्य सुल्तान पहलती ऐसे चेह सम्कीशे कोटैना की में रजिया सुल्तोय। आप दे बच्चे तानों दे माडल स्कूल ला ने वेचल आया हुए या ते इनना बच्चे नू की में लाना चोंदे या ताके साननू जड़े साधिया बहत तरह जारा अंगर वाड़ी चरंजा लाड़ हैगी या वरकरा हेल परा इनना नू नोकर अधवां जे कार रहे है ता आपके साधी जड़ी रोटी दे वेचला में मंगा साधिगा यही है जड़ी प्री नार्शरी कलास साधिगा साधे कोल रहे हैं नहीं साननू प्रेमरीस दे आपकदार दर्जा दितता जावी जेकर सरकार्त वाडिया मंगा ने मंदी तो ड़ागला गरमजी हुए अगला साधी कोई सनुवाई नी हुए हर्जोद कमला जड़े एम्मेले साभा हो साधे मत्य नहीं लग एगे उनना दे पीए सीगे उननाने सानुकिया भी यह सी मीटेंग लग कीती होई यह साधा जो तुसी अग्गे बारक कीता हो दे तै कोई कार्वाइनी साधी होई यह सी मांग झाल झाल